मद्रप्रदेश की करीब दो दर्जन सीटों पर सपा और बसपा का वोट बैंक नतीजों को प्रभावित करने की ख्षमता रखता है 2013 के विदानसावा चुनावों की अगर बात करें तो बसपा को पांच सीटे मिली थी लेकिन सपा का खाता नहीं खुल पाया था हलाकि इस बार समीकरण बदले हुए हैं इस बार भाजपा और कॉंग्रेस के कई बागी नेता सपा और बसपा के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं आए जानते हैं किन सीटों पर सपा और बसपा बिगाड सकती हैं भाजपा की जीत का गणित सबसे बहले बात करते हैं गौले और ग्रामिंड सीट की यहाँ पर भाजपा के वरतमान विदायक और प्रत्याशी भरत सिंग कुश्वाह का सीधा मुकाबला ब्यस्पी के उमिद्वार सहाब सिंग गुरजर से हैं यहां कौंगरिस तीसरे स्थान पर है शीपूरी की पोहरी सीट पर भाजपा और कौंगरिस के उमिद्वारों को ब्यस्पी के कैलाश कुस्वाह से टक कर मिल रही है भाजपा से बागी हुए बाबुलाल मेवरा इस बार बीएसपी के टिकट पर विजयपुर विधानसबा सीट से चुनाव लड़ रहे हैं वो भाजपा के लिए मुस्किलें खड़ी कर सकते हैं हलाकि पिशली बार बसपा की ओर से चुनाव लड़े अजब से कुश्वा इस बार भाजपा के प्रत्याशी हैं लेकिन बसपा से मानवेंदर सिकरवार ओर्फ गांधी कड़ी टकर देने की स्थिती में नजार आ रहे हैं दिमनी से बसपा विधायक बलवीर सिह दंडोतिया इस बार मोरैना से उमीदवार है और भाजपा को कड़ी टकर देने की स्थिती में है इस सीट पर पिशले चुनाव में भी बसपा के राम प्रकाश राजोर या दूसरे स्थान पर रही थे दिमनी विधानसवा सीट फिलहाल बसपा के पास है यहां पिशले चुनावों में भाजपा तीसरे स्थान पर रही थी इस बार बसपा ने छहतर से हैं तोमर को टिकट दिया है अंबा विदानसवा सीट फिलाल बसपा के पास है यहाँ पर सत्य प्रकाश सखवार विधायक है और भाजबा की जीत के आसार कम नजरा रहे हैं बात करते हैं भिंड विदानसवा सीट की फिलाल ये सीट भाज़पा के पास है लेकिन कहा जाता है कि फिछले तीन चुनावों में कोई भी पार्टी यहां से लगातार दो बार नहीं जीच सकी है वहीं एंटी इंकममेंसी का भी खासा असर यहां दिखाई दे रहा है भिंड विदानसवा सीट पर बजबा के संजीव कुश्वा और समाजवादी पाटी के नरेंद्र कुश्वा भाजबा के राकेश ने चौधरी की जीत मushकिल कर सकते हैं गोहद विदानसवा सीट पर BSP के उमीदवार जगदीश सागर भाजपा के उमीदवार और मंत्री लालसी आरे को चुनाती दे रहे हैं व्यापंगोटाले में अरोपी डॉक्टर सागर की पत्नी जिला पंचायत की सदे से रही है और बसपा को यहां से जीतने की उमीद है पिछले चुनाओं में ही यहां जीत नसीब हुई थी और इस बार जीत को दोरा पाने की राह में 2008 में यहां से विदायक रह चुकी समाजवादी पार्टी की मीरायाद अब रोड़ा बन सकती है चंदला विदानसवा सीट की अगर बात करें तो दो बार या सीट समाजवादी पार्टी के पास रह चुकी है और इस बार भी चतरपुर जिले की इस विदानसवा सीट से भाजवा की बागी अनित्या से भाजवा का गणेत बिगार सकती है सत्ता की रेगाव विधानसाबा सीट फिलहाल बसपा के पास है और यहां से इस बार भी भाजपा को जीत मुश्किल दिखाई दे रही है रामपूर बगेलान की अगर बात करें तो 2008 में यह सीट बीएसपी के पास थी और पिछले चुनावों में बसपा दूसरे स्थान पर रही थी और इस बार भी बसपा उमीदवार राम लखन सें भाजपा के हर्श सें की जीत में मुश्किल खड़ी कर सकते हैं रीवा की सेमरिया विधान सावा सीट पर बीएसपी हमेशा भाजपा को टकर देती आई है कॉंग्रेस यहां तीसरे स्थान पर रहती आई है इस बार भी भाजपा के जीत में बसपा रोडे अटका सकती है